उसकी कुछ दोस्त नसे के सिकार होगे, कुछ लोग जंगली जनवरों के सिकार होगे, बहुत सारे लोग अनलाइन नोकरी घोटालों के सिकार होगे हैं गाइस इस प्रकर की सेंटेंस इसको आज़म इंग्लिस में सिखेंगे चलिए सबसे फेले इसका structure देख लेते हैं पहले आपको लिखना पड़ेगा subject इसके बाद helping work helping work के बाद आपको use करने है main work fall fall के बाद आपको use करने है pray to pray to के बाद आपको use करने है someone और something जिसके बारे मैं बता रहे हैं चलिए कुछ examples देख लेते हैं तक के आपको यह structure और भी आजानी से समझ में आजाए कोई लोग कोवीड महामारी के सिकार होगे many people fail pray to covid epidemic many people fail pray to covid epidemic दिखिए यह जो सेंटेंस यह past sample में था इसलिए हमने fall का past form यूज़ कर दिये फैल then next sentence कुछ लोग जंगली जनवरों के सिकार होगे some people fail pray to wild animals some people fail pray to wild animals बहुत सारे लोग online नोकरी घोटालों के सिकार होगे a lot of people have fallen pray to online jobs scams a lot of people have fallen pray to online jobs scams हुजारों छोटे व्यवसाई उच बैज दोरों के सिकार हो रहे हैं thousands of small business are falling pray to high interest rates thousands of small business are falling pray to high interest rates उसके कुछ दोस्त ना सेके सिकार होगे some of his friends fail pray to drugs some of his friends fail pray to drugs ओकट लेओारों Phillips प्रसमिये वर्वा के सिकार है बाल